नमस्कार क्या आपको पता है कि केजरिवाल जी को गिरफतार क्यों किया है? केजरिवाल जी को NDA के एक MP के ब्यान पर गिरफतार किया है उनका नाम है मगुंटा श्री निवासलू रेड़ी यानी MSR MSR आंद्र परदेश से NDA के एक सांसद है MSR ने ऐसा क्या ब्यान दिया जिससे आपके मुख्यमेंत्री केजरिवाल को गिरफतार कर लिया 17 सितंबर 2022 को MSR के ठिकानों पर ED की रेड हुई उनसे पूछा गया कि क्या वो कभी केजरिवाल जी से मिले है उन्होंने कहा हाँ मैं 16 मार्च 2021 को केजरिवाल जी से दिल्ली सचीवाले में उनके दफ्तर में मिला था मैं दिल्ली में एक फैमिली चैरिटेबल ट्रस्ट खोलना चाहता था उसके लिए दिल्ली के CM से जमीन के बारे में बात करने गया था केज्रिवाल जी ने कहा लैंड LG के पास है एप्लिकेशन देदो हम देखते हैं और कहकर चले गए ED को MSR का जवाब पसंद ही नहीं आया ED ने कुछ दिन बाद MSR के बेटे रागव मगुंटा को गरफतार कर लिया फिर से MSR के और ब्यान लिये गए मगर वो अपना पहले वाला ब्यान ही धोराते रहे क्योंकि वही सच था और उनके बेटे रागव रेड़ी की बेल खारीज होती रहे इस दोरान सदमे से रागव की पतनी यानी MSR की पुत्रवदू ने आत्मत्या करने की कोशिश की और उनकी बूरी मा बहुत बिमार हो गई इन सब को देखते हुए बेटे के लिए बाप भी तूट गया 17 जुलाई 2023 को पिता MSR ने ED में अपना ब्यान बदल दिया उन्होंने अब कहा 16 मार्च 2021 को मैं केजिवाल जी से मिलने गया था मुश्किल से 4-5 मिनट मुलाकात हुई वहीं 10-12 लोग बैठे थे मेरे कमरे में घुसते ही केजिवाल जी ने मुझसे कहा कि दिल्ली में आप शराप का काम चुरू करो बतले में आम आदमी पार्टी को 100 करोर रुपिये दे दीजे केजिवाल जी से ये मेरी पहली और आखरी मुलाकात थी इस ब्यान के बाद अगले ही दिन MSR के बेटे रागवरेडी को एडी ने बेल दिलवा दी जाहिर है कि MSR का ये ब्यान झूटा है वे खुद कह रहे हैं कि ये उनकी केजिवाल जी से पहली और आखरी मुलाकात थी दस बारा लोग वहां बैठे थे अगर किसी को किसी से पैसे मांगने भी थे तो वह क्या कोई किसी अजनबी से पहली मुलाकात में ही 10-12 लोगों के सामने इस तरह पैसे मांग लेगा जाहिर है कि MSR के बेटे और परिवार को 5 महीने बूरी तरह परतारित किया गया इसलिए MSR ने अपने बेटे को बचाने के लिए जूटा बयान दिया और इस बयान को देने के बाद दो दिन में ही MSR के बेटे को बेल मिल जाती है इन सब बयानों से एक बात तो साफ हो गई कि अपने बेटे को जेल से निकलवाने के लिए MSR ने जूटा बयान दिया कोट ने भी केजरिवाल जी को बेल देते हुए यही माना कि ED ने बेल का लॉलिपब देकर बयान लिया बिना किसी सबूत के आपके बेटे केजरिवाल जी को एक गहरे राजनेतिक शड्यंत्र का शिकार बनाया गया है वो एक समानने पढ़े लिखे देशभक्त और कटर इमानदार वेक्ती हैं यदि आज आप उनके साथ खड़े नहीं हुए तो इस देश में पढ़े लिखे इमानदा लोग कभी राजनीती में नहीं आएंगे क्या मोदी जी केजरिवाल जी के साथ ठीक कर रहे हैं इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि देश को पता चल सके कि मोदी जी कैसे EDCBI के जरीए एक घहरे राजनीतिक शड्यंत्र के तहत आपके केजरिवाल और आमादमी पार्टी को खतम करना चाह रहे हैं जै हिंद